तो हेलो गाइस, गुड आफ्टरनून। तो गाइस मैं रोहित एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे इस चैनल पे। तो गाइस मैं अभी इस वीडियो को दूसरी बार रिकॉर्ड कर रहा हूं। एक बार रिकॉर्ड करने के बाद ये थोड़ी करप्ट हो गई मेरे से वीडियो। तो गाइस अभी दोबारा वैसी एनर्जी नहीं रहेगी, फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि आपके लिए ये 50 क्वेश्चन अच्छे से आएँ, ठीक है, आपको अच्छे से समझ आए। आप इन क्वेश्चंस को जैसे पहली वीडियो में आपने अच्छा रिस्पॉन्स दिया है, अच्छे क्वेश्चन आपने करे हैं, जैसे उसमें करे हैं वैसे आपको इसमें भी करने हैं। तो ये Computer Awareness का जो हम साथ-साथ तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, उन पे ही कुछ क्वेश्चन ये बेस हैं जो लेक्चर मैंने आपको आपके लिए लिए हुए हैं, उसके ही बाद के ये क्वेश्चन है, ठीक है। आपने इनको अच्छे से एंजॉय करना है, अच्छे से अटेम्प्ट करना है। पहले क्वेश्चन को देख के वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, उसके बाद आंसर देखना है गाइस, चीटिंग नहीं करनी है, ठीक है। तो गाइस हम आप स्टार्ट करते हैं। ये हमारा पहला क्वेश्चन है। लैपटॉप्स जो हैं वो क्या होते हैं? कंप्यूटर होते हैं जिनको केमिकल लेबोरेटरी में यूज किया जाता है, पहला ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन है ये पोर्टेबल होते हैं, लाइट वेट होते हैं और उनको ब्रीफ केस में आराम से फिट किया जा सकता है। तीसरा ऑप्शन है कि ये हियरिंग वॉइस रिकॉग्निशन सिस्टम होता है या डेस्कटॉप होते हैं। तो गाइज इसका आंसर आपको पहले मुझे COMMENT BOX में देना है, फिर आपने इसका आंसर देखना है। तो गाइज इसका आंसर है हमारे पास ऑप्शन नंबर बी, पोर्टेबल है, लाइट वेट है और इस ये ब्रीफ केस में आराम से सेट हो जाता है गाइस। क्वेश्चन नंबर 2 है हमारे पास, dash dash is not a micro computer. अब जो यहाँ पे दिए हुए हैं desktop computer, tablet PC, handheld computer and mainframe computer, तो इनमें से कौन सा माइक्रो कंप्यूटर नहीं है? तो गाइस इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। देखो जब मैंने आपको टाइप्स ऑफ कंप्यूटर डिस्कस कराए थे उस वक्त मैंने आपको कहा था कि जो मेन फ्रेम कंप्यूटर जो होता है उसमें एट अ टाइम हम 1000 यूजर्स भी काम कर सकते हैं, ठीक है। जो बड़ी-बड़ी लेबोरेटरीज होती हैं जैसे इसरो हो गया, ठीक है, नासा हो गया, तो वहां पे क्या होता है, मतलब कि एक सिस्टम पे बहुत सारे लोग काम कर रहे होते हैं, उन कंप्यूटर्स को हम कहते हैं guys mainframe computer. I hope कि आपको समझ आ गया होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 है हमारा कि जनरल पर्पस कंप्यूटर किस लिए यूज किए जाते हैं? अकाउंटिंग के लिए, creating a small database, calculation को परफॉर्म करने के लिए, या ऑल ऑफ द अबव। पहले वीडियो, पहले वीडियो को पॉज करो, आंसर को, आंसर को, इसको क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो, आंसर COMMENT BOX में दो, उसके बाद आगे देखो, कोई चीटिंग नहीं करनी है। क्वेश्चन इस नंबर 3 का आंसर है हमारा ऑल ऑफ द अबव। ये सारे काम जो है जनरल पर्पस कंप्यूटर करता है गाइस, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 4 है हमारा कि इनमें से स्पेशल पर्पस कंप्यूटर की एग्जांपल कौन सी नहीं है? Automatic aircraft landing, word processor, multimedia computer या ऑल ऑफ द अबव। तो गाइस इसका आंसर है हमारे पास वर्ड प्रोसेसर। अब वर्ड प्रोसेसर जो है ये क्या है?
ये स्पेशल पर्पस कंप्यूटर नहीं है गाइस, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारे पास अब, palm top computer is also known as, जो पाम टॉप कंप्यूटर है उसको और क्या कहा जाता है? पर्सनल कंप्यूटर कहा जाता है, नोटबुक कंप्यूटर कहा जाता है, टेबलेट पीसी कहा जाता है या हैंडल्ड कंप्यूटर कहा जाता है। तो गाइस पाम टॉप कंप्यूटर को कहा जाता है हैंडल्ड कंप्यूटर। क्या कहा जाता है गाइस? हैंडल्ड कंप्यूटर कहा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं कि प्रिंटर जो है ये किस किस्म की डिवाइस है, इनपुट डिवाइस है, वर्ड प्रोसेसिंग है, प्रोसेसिंग है या आउटपुट डिवाइस है। तो गाइस आपको इसका आंसर COMMENT BOX में पहले देना है, बाद में इसका आंसर देखना है गाइस, चीटिंग नहीं करनी है, ठीक है। इसका आंसर है गाइस हमारे पास आउटपुट। अब प्रिंटर क्या है, ये एक आउटपुट डिवाइस है, ठीक है गाइस। अब आप क्या काम करेंगे, यहाँ पे दो आउटपुट डिवाइसेस के आप और नाम यहाँ पे COMMENT BOX में देंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा, जो कंप्यूटर के ब्रेन जो है उसका नाम क्या होता है। इसका आंसर गाइस मैं आपको यहाँ पे देने वाला नहीं हूँ। इसका आंसर आप ये ऑप्शन देखिए, मॉनिटर, हार्डवेयर, सीपीयू, बाइट। इसका आंसर आपने खुद देना है, इसका आंसर मैं आपको दिखाने वाला नहीं हूँ गाइस, ठीक है। तो गाइज ये है हमारा अगला क्वेश्चन। पिछले क्वेश्चन का आंसर आप मुझे COMMENT BOX में जरूर देंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, the output devices make it possible to, जो आउटपुट डिवाइसेस होती है उनसे पॉसिबल क्या मुमकिन होता है, व्यू और प्रिंट डेटा, डेटा को स्टोर कर सकते हैं, डेटा को स्कैन कर सकते हैं या इन डेटा को इनपुट कर सकते हैं। तो गाइस इसका आंसर पहले COMMENT BOX में दीजिए, बाद में आंसर देखिएगा। इस no cheating. Question number eight का आंसर है हमारे पास आउटपुट डिवाइसेस से क्या मुमकिन होता है, हम डेटा को देख सकते हैं, डेटा को प्रिंट कर सकते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारे पास, जो कॉमन मेथड जो है टेक्स्ट को एंटर करने का, न्यूमेरिकल डेटा को एंटर करने का हमारे कंप्यूटर सिस्टम में, उसको हम कैसे एंटर करते हैं। तो गाइज हम करते हैं वो किससे एंटर, कीबोर्ड से करते हैं, स्कैनर से करते हैं, प्रिंटर से करते हैं या प्लॉटर से करते हैं। तो गाइज इस क्वेश्चन का आंसर भी मैं आपको नहीं देने वाला हूं, इस क्वेश्चन का आंसर भी आप मुझे COMMENT BOX में देंगे गाइज, ठीक है। तो गाइज मैं सीधा अगला क्वेश्चन लूंगा, क्वेश्चन नंबर टेन, क्वेश्चन नंबर सेवन का और क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर आप मुझे COMMENT BOX में जरूर देंगे गाइज। क्वेश्चन नंबर पे इससे जरूर लगाइएगा कि मुझे पता चले कि ये कौन से क्वेश्चन का आपने आंसर दिया है गाइस। और गाइस मुझे क्या हो गया है मैं आपको बताता हूं कि मुझे उन सब बच्चों के नाम याद हो गए हैं जो जो डेली कमेंट करते हैं, मैं उनके नाम अगले वीडियो में लूंगा। देखता हूं आज वो कमेंट करते हैं कि नहीं करते हैं गाइस, ठीक है। पिछली वीडियो में उन्होंने अच्छे कमेंट किए हैं। तो गाइस क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, which the following group consist of only input devices। अब जो यहाँ पर आपके पास फॉलोइंग दी हुई है इनमें से इनपुट डिवाइसेस कौन सी कौन सी है, कौन सा कौन सा ग्रुप इनपुट डिवाइसेस का है। Option A mouse keyboard monitor, option B mouse keyboard printer, mouse keyboard plotter, mouse keyboard scanner. तो गाइज क्या ग्रुप है इनमें से इनपुट डिवाइसेस का कौन सा ग्रुप है, इनपुट डिवाइसेस का ग्रुप है इसमें से माउस कीबोर्ड और स्कैनर जो है ये सारे गाइज क्या हैं, ये इनपुट डिवाइसेस का एक ग्रुप है यहाँ पे। तो गाइज क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है अब आपने देखना है कि इनमें से आउटपुट डिवाइसेस का ग्रुप कौन सा है गाइज। पहला option scanner printer monitor, keyboard printer monitor, mouse printer monitor, plotter printer monitor. तो गाइज इसका आंसर है हमारे पास option number D plotter, printer और मॉनिटर, ये सब क्या हैं, ये आउटपुट डिवाइसेस हैं। देखो गाइज यहाँ पे तो आपको डाउट की कोई संभावना बनती ही नहीं है, क्योंकि जब मैंने आपके ये लेसन लिए थे, जब मैंने आपको Computer Awareness के लेसन पढ़ाए थे, उस वक्त बहुत अच्छे से यानी कि इनकी इमेजेस के साथ साथ मैंने आपको लेसन पढ़ाए। अगर नहीं, अगर आपने अटेंड किए हैं तो जाके उन लेसन को अटेंड कीजिए, अच्छे से आपको समझ आने वाला है। तो गाइस क्वेश्चन नंबर 12 है हमारे पास। अब कीबोर्ड जो है ये किस किस्म की डिवाइस है, ब्लैक डिवाइस है, इनपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस है या वर्ड प्रोसेसिंग डिवाइस है? तो गाइस इसका आंसर भी बहुत ही इजी है, अभी मैंने पीछे कहा है, तो इसका आंसर भी मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड नहीं करने वाला हूँ। इसका आंसर भी आपको मुझे COMMENT BOX में देना है। तो गाइस इसका आंसर आपको जो पीडीएफ है जो मेरे TELEGRAM CHANNEL पे मिल जाती है, उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से भी आप इसकी पीडीएफ ले सकते हो, ठीक है गाइस। और हमारा Facebook का एक ग्रुप है, ठीक है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, ठीक है, वहाँ से भी आप क्या कर सकते हैं, उस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं गाइस, ठीक है। और वहाँ पे भी आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप वहाँ से भी क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। जो बच्चे अभी वहाँ पे जुड़े नहीं हैं वो वहाँ पे जाके जुड़ सकते हैं, ठीक है गाइस। तो क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर भी आप खुद ही प्रोवाइड करेंगे, मैं ये प्रोवाइड पीडीएफ में करने वाला हूँ, बट यहाँ पे इसका आंसर मैं प्रोवाइड नहीं करूँगा गाइस, ठीक है। तो गाइस मैं सीधा चलता हूँ क्वेश्चन नंबर 13 पे। अरिथमेटिक ऑपरेशंस क्या होते हैं, ठीक है। इसमें पहला ऑप्शन है कि इसमें से हम एक डेटा को, एक डेटा के आइटम को दूसरे के साथ मैच कर सकते हैं, जिससे हम ये डिटरमाइन कर सकते हैं कि पहली बड़ी है, इक्वल है या ज्यादा दूसरी बड़ी है, ठीक है। या बोलता है कि हम इसको इनके स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग डेटा को यहाँ पे आइटम को सॉर्ट कर सकते हैं, ठीक है, असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है। या इसमें हम ऐसे ऑपरेशन कर सकते हैं कि ये एंड है, आर है या नहीं है, ठीक है। ये भी ऑपरेटर इसमें कर सकते हैं, ये भी ऑप्शन इसने दिया हुआ है। या इसमें एडिशन होती है, सब्ट्रैक्शन होती है, मल्टीप्लिकेशन होती है, डिवीजन होती है, ठीक है। जिसका आंसर आपको COMMENT BOX में देना है। फिर आपने इसका आंसर देखना है गाइस, चीटिंग नहीं करनी है, क्योंकि चीटिंग करने से अपना ही नुकसान होता है गाइस, ठीक है। तो इसका आंसर है हमारे पास ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अरिथमेटिक ऑपरेशन क्या होता है, उसमें एडिशन होती है, सब्ट्रैक्शन होती है, मल्टीप्लिकेशन होती है और गाइस डिवीजन होता है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 14 की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 में क्या पूछा गया है कि जो सीरीज ऑफ इंस्ट्रक्शंस होती है, ठीक है, जो एक कंप्यूटर देता है कि हमें क्या करना है, कैसे करना है, उसे प्रोग्राम कहते हैं, कमांड कहते हैं, यूजर का रिस्पांस कहते हैं या प्रोसेसर कहते हैं। तो गाइस इसका आंसर पहले अगर आपको नहीं आता है, अगर आता है तो COMMENT BOX में जरूर दीजिएगा, फिर आगे बढ़िएगा गाइस, ठीक है। तो इसका आंसर है हमारे पास प्रोग्राम, ठीक है गाइस। और एक चीज मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि आप सब बच्चे जो भी इस लेक्चर को अटेंड कर रहे हैं, लास्ट में वीडियो देखने के बाद आपको बताना है कि आपको 50 में से कितने मार्क्स आपने लिए गाइस, ठीक है। 50 में से कितने क्वेश्चंस आपको इसमें आते थे। देखता हूं कि किस बच्चों को कितने क्वेश्चन आते थे। तो गाइस क्वेश्चन नंबर 15 है हमारे पास यहाँ पे, which part of the computer displays the work done. अब हमें कंप्यूटर का कौन सा हिस्सा है, वो कौन सा पार्ट है जो हमें कहता है कि आपका काम हो चुका है, जो हमें डिस्प्ले करता है, जहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमारा काम अब पूरा कंप्लीट हो चुका है, वो रैम है, प्रिंटर है, मॉनिटर है या रोम है। ठीक है, एक काम, एक क्वेश्चन और पूछना चाहता हूं आपसे मैं कि रैम और रोम जो होती है, ठीक है, आप इनकी मुझे क्या कहेंगे, इनकी जो फुल फॉर्म होती है दोनों की, वो आप मुझे COMMENT BOX में कहेंगे गाइस। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 16 की इसका आंसर देखते हैं पहले, वो है गाइस डिस्प्ले। डिस्प्ले जो होता है, ठीक है, हमारा जो वर्क हो चुका है वो हम कहाँ देखते हैं गाइस, वो हम मॉनिटर पे देखते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है हमारा कि कोई भी डेटा या इंस्ट्रक्शन जो हम एंटर करते हैं हमारे कंप्यूटर की मेमोरी में, उसे हम क्या बोलते हैं। अभी जस्ट हमने एंटर किया है सिर्फ गाइस, सेव नहीं किया है, अभी जस्ट एंटर किया है, उसे हम क्या बोलेंगे, स्टोरेज बोलेंगे, आउटपुट बोलेंगे, इनपुट बोलेंगे या इंफॉर्मेशन बोलेंगे। तो गाइस इसका आंसर मैं आपको दिखाता हूं कैसे करना होता है। देखिए गाइस, सबसे पहले अभी हमने सिर्फ एंटर किया है, सेव नहीं किया है। सेव करेंगे स्टोरेज बन जाएगा, पहला ऑप्शन गलत। ठीक है, अभी हमने इंस्ट्रक्शन को एंटर किया है तो आउटपुट होने वाली बात ही नहीं होती है। ठीक है, आउटपुट होगा तभी हमारा इंफॉर्मेशन बनेगा। ये तीन आंसर हमारे पहले ही कट हो जाते हैं तो आंसर बचता है हमारे पास यहाँ पे आउटपुट। तो गाइस ये भी क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका होता है। क्वेश्चन नंबर 17 है हमारे पास, for seeing the output you use. ठीक है, अब आउटपुट को देखने के लिए आप क्या यूज करते हो, मॉनिटर यूज करते हो, कीबोर्ड यूज करते हो, माउस यूज करते हो या स्कैनर यूज करते हो। तो गाइस इसका आंसर बहुत ही सिंपल है, मैं आपको बताता हूं इसका आंसर कैसे अटेम्प्ट करना है। अगर आपको नहीं आता है तो आता है सीधा क्लिक करके आप वापस आ जाएंगे। ठीक है, अगर नहीं आता है तो क्या करेंगे, पहले देखो मॉनिटर को छोड़ो, मॉनिटर का पता है कि हम वहां पे देखते हैं, फिर कीबोर्ड का पता है कि हम इससे कीज जो प्रेस करते हैं बाद में डेटा को एंटर करते हैं अपने कंप्यूटर में। माउस से पता है कि जो कर्सर होता है उसको हम, उसको हम घुमाते हैं, कर्सर को मूव करवाते हैं। स्कैनर से पता है कि जो हम पिक्चर्स और टेक्स्ट को हम स्कैन करते हैं। तो गाइस बचता है हमारे पास मॉनिटर। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा गाइस, मॉनिटर होगा। तो क्वेश्चन नंबर 17 है हमारे पास कि स्कैनर क्या स्कैन करता है, अभी मैं पीछे बता चुका हूं, इसका आंसर भी मैं आपको बताने वाला नहीं हूं, इसका आंसर भी आप मुझे COMMENT BOX में बताएंगे। क्या करना है, क्वेश्चन नंबर 18 आपने लगाना है, 18 का आंसर जो होगा ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा, वो बताना है गाइस। ठीक है, तो स्कैनर क्या स्कैन करता है, picture, text, both picture and text, neither picture not text. ठीक है, इसका आंसर आपको बताना है गाइस। बहुत अच्छे बच्चे हैं आप। तो गाइस आई होप कि आपने इस क्वेश्चन का आंसर दे दिया होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Question number 19, which of the following is not an input device. इनमें से कौन सी इनपुट डिवाइस नहीं है, कीबोर्ड, मॉनिटर, जॉयस्टिक या माइक्रोफोन। ठीक है, इनमें से इनपुट डिवाइस कौन सी नहीं है। ठीक है गाइज, ये आपके सामने ऑप्शंस हैं, इनके इसका आंसर देखते हैं, आता है तो वेल एंड गुड, नहीं आता इसका आंसर देखिए गाइज, ये है हमारे पास इसका आंसर गाइज मॉनिटर। मॉनिटर क्या है, ये इनपुट डिवाइस नहीं है। देखो कीबोर्ड भी इनपुट डिवाइस है, जॉयस्टिक भी इनपुट डिवाइस है, बताता हूँ आगे जॉयस्टिक क्या होती है, पढ़ाया भी है आपको जॉयस्टिक क्या होती है, जो गेम्स खेलने के लिए लगती है गाइज। ठीक है, तो माइक्रोफोन ये भी इनपुट डिवाइस है। तो गाइज इनमें आउटपुट डिवाइस क्या हो जाती है, मॉनिटर हो जाती है। ठीक है, ये भी आपको क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका है, ऐसे भी क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 है गाइज हमारे पास, जो डेटा को हम बैकअप करते हैं, ठीक है, डेटा फाइल्स को बैकअप करते हैं, ठीक है, जिससे जो हमें हेल्प करती है हमारा प्रिवेंट करने में, ठीक है, जिससे हमारी कोई चीज बच जाती है। वो चीज क्या बचती है? लॉस ऑफ कॉन्फिडेंशियलिटी, ठीक है, जो कॉन्फिड-, जो कॉन्फिडेंशियलिटी का लॉस होता है वो बच जाता है, डेटा की डुप्लीकेशन बच जाती है, वायरस की इन्फेक्शन बच जाती है, या जो डेटा होता है हमारा वो बच जाता है। तो गाइज इसका आंसर भी आपको आता होगा, आई होप कि आता ही होगा। अगर नहीं आता है गाइज तो इसका आंसर देखिए क्या है, मैं बताता हूं। देखो हमारा डेटा, हमने डेटा को बैकअप किया है, ठीक है, डेटा हमारा डिलीट हो गया था, लॉस हो गया था, उसको हमने बैकअप किया तो हमें वापस क्या आया, डेटा का जो लॉस हुआ था वो वापस आएगा, ठीक है। अगर हमने बैकअप, बैकअप कर दिया तो उससे हम, हमारा क्या बच जाएगा कि हमारा डेटा लॉस नहीं होगा। जिस तरह की मेरी पहली वाली वीडियो जो है, जो मैंने रिकॉर्ड की थी, वो मुझे डिलीट हो गई, करप्ट हो गई, तो मैं इसको दोबारा रिकॉर्ड कर रहा हूं। अगर करप्ट नहीं होती तो मेरा क्या होता, डेटा लॉस होने से बच जाता, मेरा टाइम बच जाता, जो मैं अभी दोबारा वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं गाइस। तो क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं हम यहाँ पे क्या है, which is the following of the computer system that one can physically touch. इनमें से जो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिए हुए हैं, डेटा, ऑपरेटिंग सिस्टम, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर, इनमें से कौन सा ऐसा कंप्यूटर का पार्ट है जिसको हम फिजिकली टच कर सकते हैं, जिसको हम छू सकते हैं गाइस। इनमें से क्या है, आपको इसका आंसर पता चल गया होगा अभी तक, तो इसका आंसर देखते हैं गाइस, वो है हार्डवेयर, ठीक है। देखो डेटा को आप किस तरह टच करोगे, ऑपरेटिंग सिस्टम को आप किस तरह टच करोगे गाइस, नहीं कर सकते ना। हार्डवेयर को टच कर सकते हो, कीबोर्ड को टच करोगे, माउस को टच करोगे, कंप्यूटर को टच करोगे, सीपीयू को टच करोगे, बट इन चीजों को आप टच नहीं कर सकते, यानी कि सॉफ्टवेयर को भी आप टच नहीं, नहीं कर सकते गाइस, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 22 के dash dash is processed by the computer into information. तो हम इनमें से, ठीक है, किसको हम प्रोसेस करते हैं जिससे कि कंप्यूटर में इंफॉर्मेशन बन जाती है, किसको प्रोसेस होके इंफॉर्मेशन बन जाती है, ऑपरेटिंग सिस्टम में प्रोसेस होके किस चीज की इंफॉर्मेशन बनती है। तो guys data, number, alphabet, picture. तो गाइस इसका आंसर क्या है, सिंपल आंसर है, आप दे सकते हैं। चलो मैं इसका आंसर दिखा लेता हूं। तो गाइस वो है डेटा। जब डेटा इनपुट होता है वो प्रोसेस होता है, प्रोसेस होने के बाद वो हमें इंफॉर्मेशन की शक्ल में चेंज हो जाता है गाइस। तो क्वेश्चन नंबर 23 देखते हैं हमारे पास क्या है, to access properties of an object. किसी ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज को एक्सेस करने के लिए जो माउस की टेक्निक यूज की जाती है उसका क्या क्लिक किया जाता है, right click, shift click, dragging या ड्रॉपिंग। तो गाइस सिंपली आपको इसका आंसर पता होगा। देखिए जब भी हम किसी चीज को कंप्यूटर की स्क्रीन पे देखते हैं उसकी प्रॉपर्टीज को जानना है, यानी कि उसकी डिटेल्स जाननी है, ठीक है, वो कितने एमबी का है, ठीक है, ये सब जानने के लिए हम देखते हैं कि इसकी मेमोरी कितनी है, इसकी कितनी स्टोरेज इसने हमारी कवर की हुई है, ठीक है, वो सब हम उसकी प्रॉपर्टीज में देखते हैं। तो प्रॉपर्टीज को जानने के लिए हमें राइट क्लिक का यूज करना होता है अपने माउस पे, ठीक है गाइस। तो क्वेश्चन नंबर 24 है हमारे पास, dash dash can make it easier to play game. मैंने पहले ही आपको कहा कि गेम को प्ले करने के लिए कौन सी चीज आसान कर देती है, माउस, जॉयस्टिक, कीबोर्ड, पेन, ये आपके सामने ऑप्शंस हैं। तो गाइस मैंने पीछे एक दो क्वेश्चन पीछे मैंने आपको बता चुका, मैंने आपको बता लिया है कि क्या है, ठीक है। तो गाइस आपको इसका आंसर COMMENT BOX में देना है। क्वेश्चन नंबर 24 लगाइएगा, ऑप्शन ए बी सी जो भी है वो आप COMMENT BOX में दीजिएगा गाइस। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है गाइस हमारे पास क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 और बचते हैं, उनको भी अटेम्प्ट कीजिएगा, उनको भी देखेगा। Codes consisting of lines of varying, अब ऐसा कोड होता है, ठीक है, लाइन का कुछ कोड होता है जिसकी लेंथ अलग होती है, विड्थ अलग होती है, कंप्यूटर जिसको रीड कर सकता है उसको हम क्या बोलते हैं, A S C I I code, magnetic tape, bar code या ओ सी आर स्कैनर। तो गाइस सिंपली मैं आपको बताऊं, देखो कोड किस तरह होता है, इस तरह का कुछ कोड होता है, लाइंस लगी होती है गाइस, इस तरह की कुछ लाइंस लगी होती हैं, ठीक है, तो वो पढ़ता है कंप्यूटर की रेट, वो कंप्यूटर पढ़ सकता है। तो गाइस उनको हम कहते हैं बार कोड। क्या कहते हैं गाइस, बार कोड। ये आपने अक्सर आपने देखा होगा, आपकी बुक्स पे भी होता है, ठीक है, या जो आप कहीं लेज खरीदते हैं, कुरकुरे खरीदते हैं, मिक्सचर वगैरह खरीदते हैं, उन पे भी आपने ये बार कोड देखा होगा, ठीक है। ये कंप्यूटर रीडेबल, उसको सिर्फ कंप्यूटर ही पढ़ सकता है। तो क्वेश्चन नंबर 26 है गाइस हमारे पास, पीछे अभी इस क्वेश्चन को हम अटेम्प्ट कर चुके हैं, तो गाइस सॉरी दोबारा ये क्वेश्चन यहाँ पे आ गया है, लेकिन देखो क्वेश्चन तो आया है लेकिन घुमा के क्वेश्चन पूछा है। क्या क्वेश्चन पूछा है, to access property of an object, किसी एक ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी को एक्सेस करने के लिए माउस की टेक्निक को यूज किया जाता है। Dragging, dropping, right click, shifting. इसका आंसर आप COMMENT BOX में दीजिएगा गाइस। बहुत अच्छे बच्चे हैं आप, जो कि आप हर एक क्वेश्चन का आंसर प्रोवाइड कर रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। क्वेश्चन नंबर 27 है, वीडियो प्रोसेसर्स कंसिस्ट ऑफ, ठीक है, वीडियो प्रोसेसर जो होते हैं उसमें क्या-क्या होता है, ठीक है, जो क्या करते हैं इमेजेस को प्रोसेस करते हैं और इमेजेस को गाइस क्या करते हैं स्टोर करते हैं। CPU and VGA, CPU and memory, VGA and memory and VGI and DVI। तो गाइस क्या करना है आपने, इसका आंसर COMMENT BOX में देना है, नहीं आता है तो आंसर देखिएगा गाइस। तो इसका आंसर है हमारे पास VGI and DVI। तो एक काम मैंने आपके यहाँ पे रखा हुआ है VGI और DVI की आपको फुल फॉर्म सर्च करके COMMENT BOX में बतानी है गाइस, ठीक है। क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 28 है। अब जो सिस्टम यूनिट है हमारे पास, ये क्या करता है, इनपुट या आउटपुट डिवाइसेस को कोऑर्डिनेट करता है, या ये क्या है इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट का हाउस है, ठीक है, या ये हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का कॉम्बिनेशन है, ठीक है, या ये कंट्रोल और मैनिपुलेट करता है डेटा को। तो ये क्या है गाइस, तो सिस्टम यूनिट जो है ये कॉम्बिनेशन है किसका, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का, ठीक है गाइस, समझ आ गया आपको, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 29 क्या है हमारे पास। अब जो मेन सर्किट बोर्ड होता है किसी सिस्टम यूनिट का, अब कोई सिस्टम यूनिट है उसका जो मेन सर्किट बोर्ड है जहां से बाकी सारे कनेक्शंस हैं, ठीक है, उसको हम कहते हैं गाइस, क्या कहते हैं, कंप्यूटर प्रोग्राम कहते हैं, कंट्रोल यूनिट कहते हैं, मदरबोर्ड कहते हैं या रैम कहते हैं गाइस। तो इसका आंसर होगा हमारे पास ऑप्शन नंबर सी, उसे हम कहते हैं मदरबोर्ड, जहां से क्या होता है वो सारे सिस्टम जो होते हैं, जो जो सर्किट बोर्ड होता है मैन मदरबोर्ड होता है, जहां से सारी वायर जो होती हैं वो कनेक्ट होती हैं गाइस, ठीक है। आई होप कि आपको यहाँ पे समझ आ गया होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी है हमारे पास कि इनमें से कौन सी की जो है हम नंबर्स को क्विकली क्या कर सकते हैं, इनपुट कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं गाइस, नंबर को क्विकली इनपुट कर सकते हैं। हाँ तो गाइस इसका आंसर है हमारे पास क्या, अब जो नंबर्स को क्विकली यहाँ पे करेगा, देखो control shift and alt keys, function keys, numeric keypad या एरो कीज। तो गाइस इसका आंसर है हमारे पास न्यूमेरिक कीपैड, ठीक है गाइस। ये आंसर यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक हो गया है, इसका आंसर है न्यूमेरिक कीपैड, ठीक है। नंबर्स को क्विकली अगर हमने इनपुट करना है तो न्यूमेरिक की से चलेंगी ना, एरोस की तो वहाँ पे, एरोस की का वहाँ पे कोई काम नहीं होगा गाइस। तो इसके लिए इसका करेक्ट आंसर है हमारे पास न्यूमेरिक कीपैड। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखते हैं हम क्या है। The main system board of a computer is called the, जो मेन सिस्टम होता है कंप्यूटर के बोर्ड का उसे हम क्या कहते हैं गाइस। तो देखो यहाँ पे अभी पहले वाला है क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको पता होगा क्या था, उसको यहाँ पे थोड़ा घुमा के क्वेश्चन को पूछा गया है। ऑप्शन दिए हैं integrated circuit, motherboard, processor, microchip. आपको क्या करना है, थर्टी वन क्वेश्चन लगा के आपको इसका आंसर COMMENT BOX में देना है, मुझे पता चल जाएगा कि आपको समझ आ गया था, ठीक है गाइस। अब हम सीधा अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू कि which of the following can input graphical images and pictures for the computer. इनमें से नीचे जो दिए गए हैं प्लॉटर, स्कैनर, माउस और प्रिंटर, इनमें से कौन सा है जो ग्राफिकल इमेजेस और पिक्चर जो है कंप्यूटर के लिए इनपुट दे सकता है। तो गाइज इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। तो गाइस स्कैनर ही जो है पिक्चर्स को और इमेजेस को या टेक्स्ट को क्या करता है, इनपुट करता है। तो गाइस ठीक है, आप समझ रहे हैं, उनको स्कैन करता है। तो गाइस क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है आपके सामने कि कैप्स लॉक की जो होती है, ठीक है, उसको हम टॉगल की क्यों बोलते हैं। इसलिए बोलते हैं क्योंकि वो क्या फंक्शन करती है, goes back, back and forth every time. जब भी हम इसको बोलेंगे, जब भी हम इसको प्रेस करेंगे तो बैक एंड फोर्थ हो जाएगी। अगर पहले प्रेस करेंगे तो कैप्स लॉक आ जाएगा, फिर प्रेस करेंगे तो कैप्स लॉक हट जाएगा। ये वो होता है। या इट कैन नॉट बी, या इसको हम नंबर यूज करने के लिए यूज नहीं कर सकते हैं, या इसलिए इसको टॉगल की बोलते हैं, या इसको हम डिलीट के लिए यूज नहीं कर सकते हैं, क्या तभी इसको टॉगल की बोलते हैं, या इसको हम इंसर्ट के लिए यूज नहीं कर सकते हैं, क्या तभी इसको टॉगल की बोलते हैं। तो गाइस इसका आंसर है हमारे पास, इसको टॉगल की इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये बैक ऑफ फोर्थ होती है, इसका फंक्शन जो होता है बैक ऑफ फोर्थ चलता है जब भी हम इसको प्रेस करते हैं, ठीक है। समझ आ गया कि टॉगल की क्यों बोलते हैं उसको। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है हमारे पास कि using output devices one can, ठीक है, आउटपुट डिवाइसेस को यूज करने से एक आदमी क्या कर सकता है, डेटा को इनपुट कर सकता है, डेटा को स्टोर कर सकता है, डेटा को स्कैन कर सकता है या डेटा को प्रिंट कर सकता है या व्यू कर सकता है। तो गाइस इसका आंसर है हमारे पास आउटपुट डिवाइस को यूज करने से एक आदमी जो है क्या कर सकता है, डेटा को प्रिंट कर सकता है, देख सकता है और डेटा को व्यू कर सकता है। तो गाइस क्वेश्चन नंबर 35 है हमारे पास के इनमें से कौन सी कैटेगरीज हैं, ठीक है, जो हमारे कीबोर्ड में इंक्लूड होंगी, ठीक है, printing device, output device, storage device या इनपुट डिवाइस। अब आपको बताना है कि हमारा जो कीबोर्ड जो होता है इनमें से वो कौन सी डिवाइस है। तो गाइस इसका आंसर भी आपको आता है, नहीं आता है तो इसका आंसर मैं आपको दिखाने वाला हूं। इसका आंसर गाइस हमारे पास इनपुट डिवाइस की जो कीबोर्ड जो है वो क्या है गाइस, एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 36 देखते हैं क्या है हमारे पास के कंट्रोल शिफ्ट ये कौन सी कीज हैं, कंट्रोल शिफ्ट और एक अल्टरनेट कीज भी लगा लो यहाँ पे आप, ठीक है। तो गाइज ये कौन सी कीज हैं, एडजस्टमेंट कीज हैं, फंक्शन कीज हैं, मॉडिफायर कीज हैं या अल्फा न्यूमेरिक कीज हैं। तो गाइज इस, इसका आंसर बहुत ही इजी है। मैंने ये क्वेश्चन एक बार पहले भी आपको पूछा था और Facebook जो ग्रुप है वहां पे भी मैंने ये क्वेश्चन पूछा था। तो गाइज इसका आंसर है हमारे पास modifier keys, control and shift जो है ये क्या है, मॉडिफायर कीज हैं। क्वेश्चन नंबर 37 है हमारे पास, ठीक है। इसमें से कौन सी टर्म को क्या बोलते हैं, डेटा स्टोरेज सिस्टम बोलते हैं, जो कंप्यूटर के लिए या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के लिए उसके डेटा को स्टोर कर सकता है और डेटा को रिट्राइव कर सकता है। तो गाइस क्या है वो, क्या वो रिट्राइवल टेक्नोलॉजी है, क्या वो इनपुट टेक्नोलॉजी है, क्या वो आउटपुट टेक्नोलॉजी है, क्या वो स्टोरेज टेक्नोलॉजी है? तो गाइस आपको इसका आंसर बताना है। तो गाइस इसका आंसर है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 37। तो बहुत बच्चे इसका आंसर क्या क्लिक करके आएंगे, रिट्राइवल टेक्नोलॉजी। क्यों? क्योंकि उन्होंने यहाँ पे रिट्राइव देखा है, डेटा को रिट्राइव करने के रिट्राइवल टेक्नोलॉजी होती है उनके हिसाब से। किनके हिसाब से? जो बच्चे तुक्केबाज होते हैं। क्या होते हैं गाइस? जो बच्चे तुक्केबाज होते हैं। तो आपको तुक्केबाज तो बनना ही नहीं है बिल्कुल भी। आपको क्या करना है, अच्छे से प्रिपरेशन करनी है और आपको सही आंसर पे क्लिक करके आना है एग्जाम में। तो क्वेश्चन नंबर 38 जो हम यहाँ पे देखेंगे वो है the term refers to any computer component that is required to perform work. अब हमें वर्क करने के लिए, वर्क को परफॉर्म करने के लिए किस कंपोनेंट की जरूरत होती है, ठीक है, बूटस्ट्रैप, कर्नल, रिसोर्स या सोर्स कोड। तो गाइस इसका आंसर है हमारे पास ऑप्शन नंबर सी, उसे हम कहते हैं रिसोर्स, ठीक है। रिसोर्स एक ऐसा ट-, ऐसी टर्म है जिसको हम वर्क परफॉर्म करने के लिए हमें जिसकी आवश्यकता पड़ती है। क्वेश्चन नंबर 39 है हमारे पास गाइस, वीडियो पूरी देखेगा।
कि जो एक चीज है ऐसी, क्या चीज है वो जो रिस्पॉन्सिबल है क्या करने के लिए, कैलकुलेशंस करने के लिए और डिसीजन मेकिंग मैकेनिज्म के लिए। तो गाइस क्या है वो, सीपीयू है, मेमोरी यूनिट है, अरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट है या आउटपुट यूनिट है। तो गाइस सिंपली इसका आंसर आप दे सकते हैं कि वो है अरिथमेटिक और लॉजिक यूनिट, ठीक है, जो कैलकुलेशंस भी कर सकती है। गाइस सीपीयू जो है वो कैलकुलेशन नहीं कर सकता है, वो सिंपली ब्रेन होता है। तो उसके अंदर के पार्ट जो होते हैं अरिथमेटिक, एएलयू और कंट्रोल यूनिट, उसके अंदर एक पार्ट होते हैं, ठीक है गाइस। क्वेश्चन नंबर 40 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 40 हमारे पास क्या है यहाँ पे कि पूछा गया है कि you use A R N such as keyboard or mouse to input information. आप क्या करते हैं, कीबोर्ड को यूज करते हैं और माउस को यूज करते हैं इन इंफॉर्मेशन को इनपुट करने के लिए। तो अब ये क्या चीजें हैं, स्टोरेज डिवाइस है, प्रोसेसिंग डिवाइस है, इनपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस है। तो गाइस अभी तक मैं 10 बार बता चुका हूं कि जो कीबोर्ड और माउस जो है ये हमारी क्या है, इनपुट डिवाइसेस हैं, ठीक है गाइस। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 41। अब आउटपुट क्या होता है, पहला ऑप्शन दिया गया है कि जो प्रोसेसर यूजर से लेता है, दूसरा बोला है कि जो यूजर प्रोसेसर को देता है, तीसरा ऑप्शन बोला गया है जो प्रोसेसर यूजर से लेता है, ठीक है, जो प्रोसेसर को यूजर से मिलता है, चौथा ऑप्शन बोला गया है जो प्रोसेसर यूजर को देता है, ठीक है, what the processor gives to the user. तो गाइस इसका आंसर है हमारे पास सिंपली कि आउटपुट क्या होता है, जब प्रोसेसिंग हो जाती है उसके बाद जो रिजल्ट जो होता है किसको, जो रिजल्ट यूजर को मिलता है उसे हम कहते हैं गाइस आउटपुट। तो क्वेश्चन नंबर 42 है हमारे पास। गाइस दूसरी बार रिकॉर्ड कर रहा हूं, थोड़ा प्रॉब्लम हो रही है गाइस, मैनेज कीजिएगा। Computer dash dash is whatever is type. Computer क्या है, जो हम टाइप, कंप्यूटर की वो चीज क्या है जिसको हम टाइप करते हैं, सबमिट करते हैं, ट्रांसमिट करते हैं हमारे कंप्यूटर सिस्टम में। तो गाइस वो क्या है, इनपुट है, आउटपुट है, डेटा है या सर्किटरी है। तो गाइस सिंपली है वो क्या, इनपुट। वो क्या है गाइस, इनपुट। तो गाइस अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन नंबर 43, which process checks to ensure the component of the computer are operating and connected properly. ठीक है, इनमें से कौन सा प्रोसेस है जो क्या करता है, हमारे जो कंप्यूटर के कंपोनेंट हैं वो ऑपरेट कर रहे हैं, प्रॉपरली जुड़े हैं, हमें कौन सा प्रोसेस बताता है, booting, processing, saving and editing. तो गाइस सिंपल आंसर होगा इसका बूटिंग। ठीक है, बूटिंग जो होती है उससे हमें पता चलता है कि हमारा सिस्टम जो है वो प्रॉपरली कनेक्टेड है और प्रॉपरली ऑपरेट कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो गाइस क्वेश्चन नंबर 44 है हमारे पास, पूरे क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिएगा गाइस, आपके लिए है ये क्वेश्चन। तो dash dash is performed by the computer into information. अब इसमें से हम कंप्यूटर को इंफॉर्मेशन में किस चीज से प्रोसेस कर सकते हैं? नंबर से, प्रोसेसर से, इनपुट से या डेटा से? यानी कि वो क्या है जिससे हम कंप्यूटर को इंफॉर्मेशन में प्रोसेस करते हैं, क्या चीज है वो? तो गाइस वो चीज है डेटा। डेटा को कंप्यूटर से इंफॉर्मेशन में प्रोसेस किया जाता है। तो गाइस क्वेश्चन नंबर 45 फिर से आ गया यहाँ पे, इसका आंसर आपको देना है। कंट्रोल शिफ्ट, देखो गाइस क्वेश्चन घुमा के पूछा है, थोड़ा उल्टा पूछा है। Control shift and alt are called dash dash keys. कौन सी कीज है? Adjustment, function, modifier, alpha numeric. तो इसका आंसर आपको देना है, इसका आंसर मैं आपको प्रोवाइड करने वाला नहीं हूं। चलो देख लीजिए इसका आंसर क्या है। मॉडिफायर कीज है ये। क्वेश्चन नंबर 46 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 46 क्या है कि what is the function of the CPU. जो सीपीयू है यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो है, इसका फंक्शन क्या होता है? इनवॉइसेस क्रिएट करता है, कैलकुलेटिंग एंड प्रोसेसिंग करता है, डेटा को डिलीट करता है या डेटा को करप्ट करता है। तो गाइस सीपीयू का आपको पता है कि वो क्या करता है, ठीक है, कैलकुलेशंस भी करता है और प्रोसेसिंग भी करता है। देखो गाइस इनवॉइसेस को तो क्रिएट बिल्कुल भी नहीं करता है, डेटा को डिलीट बिल्कुल भी नहीं करता है, डेटा को करप्ट बिल्कुल भी नहीं करता है। तो आपके पास ऑप्शन बचता है ऑप्शन नंबर बी, तो ऑप्शन नंबर बी को क्लिक करके आ जाइएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 47 है हमारे पास, all the characters that a device can use is called its. जितने भी करेक्टर जो होते हैं जो डिवाइस क्या करती है यूज कर सकती है, उसको हम क्या बोलते हैं? Skill set, character alphabet, character codes, keyboard characters. तो गाइस इसका आंसर है हमारे पास ऑप्शन नंबर डी। देखो जितने भी करेक्टर्स जो हैं, चाहे वो आप न्यूमेरिकली इनपुट करो, ठीक है, न्यूमेरिकली एंटर करो, या आपका टेक्स्ट एंटर करो, ठीक है, या आप सिंबल्स एंटर करो, तो गाइज वो सब क्या हैं, वो सब होते हैं कीबोर्ड करेक्टर्स, ठीक है गाइज। क्वेश्चन नंबर 48 देखते हैं हमारे पास क्या है। कौन सा यूनिट कंट्रोल करता है जो हमारे सिग्नल होते हैं सीपीयू और इनपुट आउटपुट जो डिवाइसेस होती है उनके बीच में। तो गाइस ए एल यू है, सी यू है, एम यू है या सेकेंडरी स्टोरेज है, यानी कि इन ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन है। तो गाइस कंट्रोल करना होगा तो कंट्रोल, कंट्रोल यूनिट ही इसको कंट्रोल करेगा। इस करेक्ट आंसर है option number B control unit. तो क्वेश्चन नंबर 49 देखते हैं क्या है हमारे पास। थ्री मेन पार्ट्स जो होते हैं कंप्यूटर जो प्रोसेसर है उसके कौन से कौन से हैं। पहला option A L U control unit and register, A L U control unit and RAM, cache control unit and registers, control unit registers और रैम। तो गाइस इसका आंसर है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए। जो थ्री मेन पार्ट होते हैं किसी प्रोसेसर के वो होते हैं अर्थमेटिक एंड लॉजिस्टिक, ये logical unit, control unit and registers. ठीक है गाइस, समझ आ रही है, अच्छी बात है। क्वेश्चन नंबर 50 जो है गाइस, पहला ये पूछा गया है, यहाँ पे क्या पूछा है कि इनमें से इनपुट यूनिट के साथ क्या रिलेट नहीं करता है? If accept data from the outside world, क्या ये डेटा को आउटसाइड वर्ल्ड से एक्सेप्ट करेगा? It it convert data into binary code that is understandable by the computer. क्या ये बाइनरी कोड को क्या करता है, डेटा को बाइनरी कोड में कन्वर्ट करता है जिसको कंप्यूटर समझ सकता है, क्या ये इनपुट डिवाइस है? It convert binary data into human readable form that is understandable to the user, जो यूजर के लिए अंडरस्टैंडेबल अंडरस्टैंडेबल होती है, क्या वो इनपुट यूनिट नहीं है? ठीक है। It sends data into binary form to the computer for further processing. ये डेटा को सेंड करता है बाइनरी फॉर्म में कंप्यूटर की फर्दर प्रोसेसिंग के लिए। तो गाइज इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी। देखो ये क्या है हमारे पास, ये है आउटपुट। क्यों है आउटपुट? देखो अब इसने क्या किया, बाइनरी डेटा को ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में बना दिया, ठीक है। तो अब वो क्या होगा, अब उसको यूजर अंडरस्टैंड कर रहा है। अब यूजर के अंडरस्टैंड में कब बनता है, जब वो प्रोसेस होके आ जाता है, ठीक है, यूजर के पास, जब यूजर के स्क्रीन के सामने आ जाता है, उसे हम बोलते हैं आउटपुट यूनिट। तो गाइज ये क्या है, ये तो रिजल्ट आ गया, मतलब ये इसका ऑप्शन करेक्ट है क्योंकि ये इनपुट यूनिट से रिलेट नहीं करता है गाइज। सिंपल इसका आंसर था, थोड़ी समझने की बात थी गाइज। तो ये है हमारे पूरे 50 क्वेश्चन जो हमने इस वीडियो में डिस्कस किए। आई होप गाइज यहाँ से आपको कुछ सीखने को जरूर मिला होगा, सीखने को कुछ जरूर मिला तो इस वीडियो को लाइक करें, ठीक है। और इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, आज मिलेगी या कल मिलेगी, ठीक है, वो मैं अपना टाइम देख के टाइम मिलना चाहिए गाइज मुझे भी, ठीक है। तो गाइज कमेंट करके अपने फीडबैक दें, वीडियो कैसी लगेगा शेयर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ, इस वीडियो को देख सकें। चैनल को सब्सक्राइब किया करें, चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया गाइज तो बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें गाइज, ताकि आपको अपडेट मिल जाए। तो अगली क्लास होने वाली है गाइज हमारी मंडे को, मंडे को एग्जैक्ट 10 बजे आपको पहली क्लास मिल जाएगी। तो गाइज यहीं से अलविदा लेते हैं, गॉड ब्लेस यू ऑल।